हाय दोस्तों, this is RC and welcome to enjoy with RC Singh. सभी दोस्तों को गुड मॉर्निंग, नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। What a feel connectivity start करते हैं आज की यह क्लास। दोस्तों, इसके पहले के वीडियो में अभ्यास वन बी हमने पूरा कंप्लीट कर दिया है। उस वीडियो का लिंक इसी वीडियो में ऊपर आए बटन के रूप में लग गया है। इसके साथ साथ इस, इस वीडियो के एंड में भी वह वीडियो लगा दी गई है, उस पर क्लिक करके आप लोग देख सकते हो। और इसके पहले के वीडियो और इसके बाद के वीडियो, सभी वीडियो का लिंक जो है इसी वीडियो में आपको मिल जाएगी। तो ज़्यादा देर ना करते हुए अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। और आज की इस वीडियो में बताऊंगा UP board class 7 की मैथ है, वो भी abhyas 1c। ठीक है, एक्सरसाइज क्या है, अभ्यास क्या है, 1c है, यानी कि abhyas 1c है। तो आइए देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। पहली, पहला जो है क्वेश्चन लेते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट लिखा गया है, निम्नांकित दो परिमेय संख्याओं में कौन बड़ी है। ध्यान दीजिएगा, इसमें लिखा है कौन बड़ी है, तो आपको बड़ी छांटना है, यानी कौन सी परिमेय संख्या बड़ी है। तो ऐसे तो हम लोग बता नहीं पाएंगे जब तक हल नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो आइए कैसे इसको हल किया जाए, आइए समझते हैं। देखिए ये जो है क्वेश्चन नंबर ये फर्स्ट है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का ये का नंबर है, यानी कि का वाला प्रश्न हल करने चल रहे हैं। ठीक है, तो देखिएगा पहले इस क्वेश्चन को नोट कर लेते हैं। ठीक है, इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए, कितना लिखा गया है, माइनस कितना, फोर अपान कितना, नाइन, यानी कि चार अपान नौ है और सेवन अपान कितना, नाइन है। ठीक है, अब आपको साफ साफ दिख रहा है। अच्छा ये बताइए हमें, चलो इस क्वेश्चन को हल करने से पहले कौन छोटी है कौन बड़ी है, थोड़ा सा इसको हम डीपली आपको समझा देते हैं विस्तार से। ठीक है, अच्छा ये बताइए, जीरो बड़ा है कि माइनस अट्ठाईस बड़ा है? बताइए, जीरो बड़ा होता है कि माइनस अट्ठाईस बड़ा होता है? तो आप बताओगे जीरो ये बड़ा है। ठीक है, जीरो क्या है, बड़ा है। माइनस अट्ठाईस क्यों छोटा है? क्योंकि जो है इसमें माइनस लग गया है। अच्छा ये बताइए, किसी के पास जो है एक भी रुपए नहीं है, ठीक है, किसी के पास एक भी रुपए नहीं है और ना ही किसी से उधार लिया है, और, और एक व्यक्ति ऐसा है उसके पास एक भी रुपए नहीं था, लेकिन क्या कर लिया, वो उधार ले लिया अट्ठाईस रुपया। उधार मतलब जानते हो, माइनस ये ऋणी हो गया वो। तो बताओ छोटा कौन हो गया? तो ये छोटा तो यही हुआ ना, छोटा हो गया और ये बड़ा हो गया। क्यों? क्योंकि इन्होंने क्या किया, उधार ले लिया किसी से। इनको अट्ठाईस रुपये किसी को लौटाना रहेगा, लेकिन इसको लौटाना किसी को नहीं रहेगा, इसलिए ये क्या है, धनवान है। ठीक है, इसकी अपेक्षा में। तो अच्छा ये बताइए, चलो अच्छा एक बात समझ आ गई हमें, ये बताइए कि ये अड़तालीस रुपये लिखा गया है, ठीक है, माइनस में लिखा गया है अड़तालीस, ठीक है। और ये बताइए यहाँ पर लिखा गया है फिफ्टी नाइन रुपये लिखा गया है, वो भी माइनस में। तो ये बताइए माइनस फोर्टी एट बड़ा हुआ है, यानी ये बड़ा है कि ये बड़ा है? चलो बताओ हमको। अच्छा, कितने लोग जो है इसको मान रहे हैं, कितने लोग इसको मान रहे हैं, कितने लोग जो है यानी कि अड़तालीस पे जा रहे हैं कि ये वाला बड़ा है, और कितने लोग ये बता रहे हैं कि ये वाला बड़ा है। कमेंट कीजिए अपना नाम लिख करके। चलिए अब इसको समझिए। देखो इन दोनों संख्याओं में अगर देखा जाए तो ये क्या है, ये वाला बड़ा हो जाएगा। क्यों बड़ा हो जाएगा? माइनस अड़तालीस बड़ा होगा, किसके अपेक्षा? इसकी अपेक्षा ये बड़ा होगा, ये वाला, ये वाला क्या होगा, बड़ा होगा। क्यों? क्योंकि दोनों उधार लिए हैं यहाँ पर, यहाँ पर दोनों कर्जीदार हैं, समझिएगा बात ध्यान से, यहाँ पर दोनों कर्जीदार हैं। ये कर्जा कितना लिया गया है, यानी ऋण कितना लिया गया है, अड़तालीस रुपये किसी से उधार लिया है, और ये कि, किसी से जो है लोन लिया है, यानी कर्जादार है कितना का, उनसठ रुपया का, यानी कि एक कम साठ रुपया है। भाई इसको ज़्यादा रिटर्न करना पड़ेगा और इसको कम रिटर्न करना पड़ेगा, है ना। इसीलिए जो है इसको कम जो है, ये कम कर्जेदार है और ये ज़्यादा कर्जेदार है। तो जिसके पास ज़्यादा कर्जा होता है वो ज़्यादा ऋणी होता है, इसलिए वो ज़्यादा छोट हो जाएगा। और ये कम कर्जेदार है, ये कम रुपया लिया है किसी से, उधार लिया है ना, तो ये ये बड़ा हो जाएगा कि किसकी अपेक्षा, इसकी अपेक्षा देखा जाए तो ये बड़ा बड़ा हो जाएगा। अच्छा, इतना हम आपको क्यों बता रहे हैं, समझा रहे हैं, क्योंकि अगर ये कंसेप्ट जो है, बहुत सारे लोग होते हैं ना स्किप कर देते हैं, कंसेप्ट को समझना ही नहीं चाहते, थ्योरी को समझना ही नहीं चाहते हैं, डायरेक्ट उनको बस उत्तर माला यानी कि आंसर बता दो कि इसका आंसर ये होगा, बस आगे चलो। वही लोग आगे चल के जो है उन्हीं को प्रॉब्लम होती है, जान लीजिए, ठीक है। हम एकदम साफ साफ बोल सकते हैं आपको, वही लोग प्रॉब्लम होगी, जान लो। चलो हम इसको अब चल रहे हैं इसको हल करने के लिए, चलिए इसको हल करते हैं। क्वेश्चन नंबर यानी कि का, ठीक है, आइए का क्वेश्चन नंबर हल किया जाए। लिखा गया है, ध्यान से देखिएगा, ये जो है पहला का का, अब शुरुआत करने चल रहे हैं, ध्यान, ध्यान दीजिएगा, पहला का का, ठीक है। क्वेश्चन कितना लिखा गया है देखो, ध्यान दीजिएगा, माइनस कितना, चार अपान नौ, और ये सात अपान कितना है, नौ। अब जो लोग को कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा ना, देख के बता सकते हैं कौन से छोटा है कौन से बड़ा है। जाहिर सी बात है इस भिन्न में, सॉरी इस परिमेय संख्या में और इस वाले परिमेय संख्या में दोनों परिमेय, दोनों का जो हर है क्या समान है। जब दोनों का हर समान है तो अंश अंश वाले देख लो कौन छोटा कौन बड़ा है। देखो ये माइनस लग गया ऑलरेडी, ये तो छोटा हो गया, ये क्या हो गया ऑलरेडी छोटा हो गया। और ये देखो सात बटे नौ लिखा गया है, ये तो क्या है सात बटे नौ ही तो बड़ा होगा ना, किसके अपेक्षा, इसके अपेक्षा। तो बड़ा का छोट, ये तो बड़ा माना जाएगा, ये वाला क्या है ये क्या है, बड़ा है, ठीक है, ये क्या है, बड़ा है। लेकिन छोटा बड़ा कैसे समझेंगे, यानी कि चिन्ह लगा के समझेंगे तो कैसे लिख, कैसे लिखोगे? अगर फेयर कॉपी कर रहे हो तो कौन कौन छोटा कौन बड़ा लिखोगे ऐसे। तो लिख दो कितना कि माइनस चार बट्टे नौ, चार बट्टे नौ, बड़ा के चिन्ह इधर रहता है, मतलब जिसकी तरफ ये मुंह जो है खुला रहता है ये वाला, वही बड़ा होता है, जान लो। ये कौन बड़ा है, ये सात बटे नौ बड़ा है, ठीक है। अगर उत्तर, उत्तर लिखना है तो बोल दो कि इस वाले का में जो है सात बटे नौ ही क्या है, बड़ा है, ठीक है, यही है। इसमें बोला ना कौन बड़ी है, तो इतना हम आपको डीपली समझा रहे हैं, ठीक है। इतना क्वेश्चन शुरुआत में खूब डीपली समझाते हैं और उसके बाद आपको जो है आप खुद करने लगोगे, ठीक है। लेकिन हाँ, क्वेश्चन कोई छोड़ेंगे नहीं, जान लीजिए। अगर क्वेश्चन छोड़ देते हैं ना तो लोग कमेंट करके बाद में पूछते हैं, इसलिए जो है क्वेश्चन छोड़ते नहीं हैं। देख लीजिए, यानी पहले का अब जो है खा वाला पार्ट है, पहले का क्या है, खा वाला क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन क्या है, कहा जा रहा है कि माइनस तीन बटे कितना है, चार, कामा कर दिया गया है, उसके बाद क्या है, माइनस पाँच बटे कितना है, आठ है। अब बात समझिएगा, अब कह रहा है कि ये वाला बड़ा है कि ये वाला बड़ा है, यानी दोनों परिमेय संख्याओं में कौन सी परिमेय संख्या बड़ी है, ये आपको बताना है, ठीक है। हल करने का हम आपको एक तरीका बताते हैं जो आपके बुक में भी दिया गया है, ठीक है। चलिए, आपके बुक में जो है जैसे छोटा बड़ा करके समझाया उस तरीके से समझते हैं आप, ठीक है। इसको थोड़ी देर के लिए मान लो ये ए है, ठीक है, इसको थोड़ी देर के लिए मान लो ये क्या है, बी है, इसको मान लो क्या सी है, और इसको मान लो क्या है, डी, ए बी सी और डी, ठीक है। ऐसे मान लीजिए थोड़ी देर के लिए, मानने में क्या दिक्कत है, अब मैथ पढ़ रहे हो तो थोड़ा बहुत मान के चलो, ठीक है, कि ये ए है, ये तीन क्या है, ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, ठीक है। अब क्या करो, त्रिक गुणा कर दो, इसका गुणा इधर कर दो, अर्थात इसका गुणा इधर कर देना है आपको, इधर इसका गुणा इधर कर देना है, ठीक है ना। अर्थात माइनस तीन गुणे जो है आठ कर दो, और क्या करोगे, यानी कि देखो कुल मिलाकर क्या करना है, ए गुणे डी करना है, ठीक है ना। ए गुणे क्या करना है, डी करना है। जब ए गुणे डी करोगे तो क्या मिलेगा, ध्यान दीजिएगा, जब ए गुणे डी करोगे तो माइनस तीन गुणे में कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो बताओ कितना हो जाएगा, माइनस तीन गुणे आठ जब करोगे, इसका गुणे इधर करोगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आठ तरीका कितना हो जाएगा चौबीस, वो भी कितना है माइनस चौबीस हो गया, ध्यान दीजिएगा माइनस चौबीस हो गया। अब इसका गुणा यानी बी गुणे सी कर दो, यानी बी और गुणे सी कर दो, यानी बी और सी कर दो, ठीक है ना। अर्थात अब देखोगे यहाँ पर देखोगे यानी चार गुणे कितना हो जाएगा माइनस पाँच, तो ये इससे पहले कर लो माइनस पाँच गुणे में कितना, माइनस पाँच गुणे कितना चार कर लो, तिर्यक गुणा मतलब यही होता है ना, चाहे इसको पहले गुणा करो चाहे दोनों को। देखो अगर इसका गुणा इधर करोगे तो चार पंचे बीस आएगा, पाँच गुणे चार करोगे तब भी कितना आएगा माइनस बीस आएगा, क्योंकि माइनस दोनों में लगा हुआ है।
ये माइनस तो कहीं जाएगा नहीं, हट तो जाएगा नहीं, ठीक है ना। तो माइनस पाँच गुणे चार है तो चार पंचे बीस, या चार गुणे माइनस पाँच है चार पंचे बीस, तब होगा। अच्छा अब हमें बताइए, अब आपको साफ साफ दिख रहा होगा, साफ साफ दिखने का मतलब ये है कि अब हमें आप आपको देख बताइए कि माइनस चौबीस बड़ा है कि माइनस बीस बड़ा है। तो आप लोग के दिमाग में आ गया होगा कि नहीं ये क्या है, माइनस बीस बड़ा होगा। क्यों? क्योंकि ये कम कर्जीदार है। माइनस बीस किसमें वाला है, ये वाला है, अर्थात पाँच वाला। पाँच वाला किसमें है, अंश में ये वाला है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा ना इसका आंसर क्या होगा कि बड़ा छोटा कह रहा है, तो ऐसे लिख दो कि माइनस तीन बटे चार में बड़ा कौन है, बड़ा कौन है, ये वाला, बड़ा इधर मुंह खोल दो, ठीक है, माइनस पाँच बटे में कितना, आठ, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा, अगर आपको आंसर लिखना है तो आंसर कितना हो जाएगा बताइए, आंसर तो यही होगा ना, ये वाला, यानी कि इस वाले भिन्न में कौन बड़ा है, ये वाला भिन्न बड़ा है, कि परिमेय संख्या ही बड़ी है, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है वन का ये गा है, ठीक है, यानी कि वन का तीसरा वाला पार्ट है। अब देखिए यहाँ पर लिखा गया है, कितना लिखा गया है, माइनस सेवन अपान कितना है, ट्वेल्व, यानी बारह है, कामा कर दिया गया है। उसके बाद कितना है, पाँच बटे में कितना, माइनस आठ है, ठीक है, ये है, ये क्वेश्चन है अभी। अब कहा जा रहा है कि इन दोनों परिमेय संख्याओं में कौन सी परिमेय संख्या बड़ी है। चलिए इसको हम आपको समझाते हैं, थोड़ी एक लाइन बढ़ा दो आप। एक लाइन बढ़ाने का मतलब ये है कि एक लाइन बढ़ाओगे कैसे पता है, देखो एक लाइन चाहे लिख लो यहीं पर कि देखो इसमें तो प-, हर को धनात्मक नहीं बनाया जा सकता है, लेकिन इसको धनात्मक बनाओगे अगर नीचे वाला माइनस है, यानी हर, हर जो है हमेशा धनात्मक बनाना पड़ता है, चाहे कोई भी आपको इस चैप्टर में जो है, इस पूरे अध्याय में जो है, अगर जहाँ कहीं भी आपको माइनस में हर लगाए, यानी जो हर होगा नीचे वाला अगर माइनस में है तो उसको धनात्मक बनाओगे, अर्थात क्या बनाओगे, उसको पॉजिटिव बनाओ। कैसे बनाओगे, नीचे लिख दिया करो कि माइनस एक से अंश व हर में गुणा करने पर। देखो यहीं पर लिख दो कि माइनस एक से अंश में माइनस एक से जो है हर में गुणा करने पर। तो जब माइनस एक से गुणा करोगे तो ये वाला क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, ये वाला क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। अगर इतना ना कर पाओ तो हम एक लाइन चलो करके बता दे रहे हैं, लेकिन इस वाले को ऐसे लिख दो कि हर को धनात्मक बनाने पर, क्या चीज़, हर को धनात्मक बनाने पर। यहाँ पर ये तो ठीक है धनात्मक है, लेकिन इसे बनाओगे आप तो पाँच बटे कितना है, माइनस आठ है ना, तो पाँच बटे आठ को क्या करोगे, माइनस एक से जो है अंश व हर में जो है गुणा करने पर, ठीक है ना। जब अंश व हर में गुणा करोगे, देखो धनात्मक बनाया कहीं जाता है, जब जो है आप जो है माइनस एक से अंश व हर में जब गुणा करोगे तभी धनात्मक बनेगा, कौन, नीचे वाला।
देखो माइनस एक से गुणा करो तो कितना हो जाएगा ऊपर, माइनस पाँच हो जाएगा ऊपर। अब नीचे माइनस एक से गुणा करोगे तो ये भी माइनस में, ये भी माइनस में, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस ना, वो भी आठ कम कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो यही चीज़ आपको हम एक लाइन काट देना चाहते थे, लेकिन आपको समझाने के लिए बता दे रहे हैं, लेकिन बार बार नहीं बताएंगे। अब आप लोग समझ जाइएगा कि माइनस एक्स जब ऊपर नीचे जब गुणा करोगे तो नीचे धनात्मक, अगर देखो हर है ये धन माइनस में है तो ये प्लस बन जाएगा, और जो प्लस में हो माइनस बन जाता है। अगर इसको अगर धनात्मक यानी कि माइनस एक्स ऊपर नीचे गुणा करोगे ना तो यहाँ पर प्लस बन जाएगा, यहाँ पर माइनस बन जाएगा, ऐसे समझो, ठीक है। अगर दोनों माइनस रहता दोनों में ही प्लस बन जाता, ठीक है, ये होता है। यानी कि जब माइनस एक्स जब गुणा करोगे, अगर माइनस यहाँ पर भी है माइनस यहाँ पर, तो दोनों प्लस हो जाएगा, यानी कि दोनों जो है धनात्मक हो जाएंगे। अगर ये माइनस में है तो प्लस हो जाएगा, और ये प्लस में है तो क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा। किससे, कब, जब माइनस एक्स से जब अंश व हर में जो है गुणा करोगे तब। ऐसे मत कर देना कि कभी जो है माइनस एक्स अंश में गुणा करो बस, या माइनस एक्स से जो है हर में ही गुणा करो। जब गुणा होगा तो अंश व हर में दोनों होगा, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब इसमें आवश्यकता नहीं थी इसलिए हमने नहीं किया यहाँ पर, लेकिन क्या है ये जो है ये क्या है अलग है, और ये क्या है अलग है, एक ही सवाल नहीं है। कहने का मतलब सवाल तो एक ही है, लेकिन परिमेय संख्या दोनों अलग अलग है। इसीलिए इस सवाल पूरे सवाल में हम क्या लिखे हैं कि हर को धनात्मक बनाने पर, अर्थात इसमें हमको आवश्यकता थी इसलिए हमने क्या किया, यहाँ पर माइनस से एक से अंश व हर में हमने गुणा किया, ठीक है ना। अब आपको समझ आएगी हर सवाल में नहीं। चलो अब यहाँ पर आपको ये सवाल किस रूप में लिखी गई पता है, ये जो है सवाल इस रूप में लिखी गई है कि जो है ऐसे समझो माइनस सात बटे में कितना है बारह है, ठीक है, और कामा कर दिया गया है, और क्या है माइनस, अब ऊपर क्या हो जाएगा माइनस पाँच बटे कितना हो जाएगा नीचे आठ, आठ। अब ऐसे इस यानी कि इस क्वेश्चन को ऐसे समझना है। अभी थोड़ी देर के लिए अभी हमको आपको आपको समझाया है कि इसको मान लो क्या ए है, जैसे आपकी बुक में हल किया गया है उदाहरण में, ठीक है, ये बी है, उदाहरण देखोगे तो ऐसे हल किया गया है ए और बी मान करके, ए बी मान लिए, इसको क्या मान लो सी है, इसको मान लो क्या है डी है। अब इसका गुणा इधर कर दो, तिर्यक गुणा किया गया है, इसका गुणा इधर कर दो, इधर इसका गुणा इधर कर लो, ठीक है। कहने का मतलब इसका गुणा इधर करना है आपको, इसका गुणा इधर करना है, ठीक है, यही करना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पर यानी कि ए गुणे डी करोगे, देखो ध्यान से, ए गुणे क्या करोगे डी, यानी ए गुणे डी जब करोगे तो ए क्या है माइनस सात है, तो माइनस सात गुणे में क्या हो जाएगा डी, मतलब ये आठ हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा सात आठ छप्पन, कितना हो जाएगा माइनस छप्पन हो जाएगा, ठीक है, माइनस कितना हो गया छप्पन हो गया, ओके। अब बी और सी करोगे, ठीक है, बी का गुणा सी करोगे तो कितना हो जाएगा बी और सी, ये देखो माइनस में है ना, ये वाला क्या है माइनस में, तो माइनस पाँच और गुणे क्या ये बारह कर लो, तो ये हो जाएगा आपका, ये बन जाएगा कितना बारह अट्ठे के, सॉरी हाँ सॉरी बारह पंचे कितना हो जाएगा साठ हो जाएगा, वो भी किस में होगा माइनस में होगा, माइनस साठ हो गया। अच्छा ये बताओ हमें अब आपको दिख रहा है कि ये माइनस छप्पन एक है, देखो माइनस छप्पन एक है और एक क्या है, माइनस साठ एक है। तो बताओ इन दोनों में कौन बड़ा है, सॉरी ज़्यादा कर्जेदार क्या है, साठ है, तो ये छोटा हो गया। जो ज़्यादा कर्जादार होता है वो क्या होता है, छोटा होता है, जो कम कर्जेदार होता है वो क्या होता है, बड़ा होता है, ठीक है। तो ये वाला बड़ा होगा, क्यों, क्योंकि इसको कम लौटाना पड़ने पड़ेगा, ठीक है। अर्थात जो है ये कम ऋणी है और ये ज़्यादा ऋणी है, इसलिए जो है इससे तो ये क्या है, इससे से तो ये क्या है, धनवान ही है ना। कहने मतलब माइनस छप्पन क्या होगा, बड़ा होगा। अब माइनस छप्पन वाला क्या है, जिसमें क्या है, सात वाला है, तो सात वाला किसमें है, अर्थात भिन्न कौन बड़ी होगी ये बताइए, भिन्न परिमेय संख्या कौन बड़ी होगी, तो ये वाली भिन्न बड़ी होगी, अर्थात कौन बड़ी होगी, ये वाली बड़ी होगी, ठीक है, ये वाली क्या होगी, बड़ी होगी, ठीक है। अब आपको समझ में आया नहीं, हाँ क्लियर हो गया नहीं, बताइए। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए हमें, आप कमेंट कीजिए तुरंत कमेंट। देखिए आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर जुड़ सकते हो, व्हाट्सएप ग्रुप बनाए हुए हैं, ठीक है, उसका लिंक इसी वीडियो में आपको ऊपर आई बटन के रूप में लगा दिए हैं, उस पर क्लिक करके तुरंत आप पहुंच सकते हो। चलो अब ये का खा गा हो गया, अब लेते हैं घा वाला पार्ट, ठीक है। घा वाला पार्ट देखो, यानी कि पहले का, पहले कौन सा, घा, ओके। घा वाले में लिखा गया है, क्या लिखा गया है देखो, ये लिखा गया है कितना, माइनस पाँच बटे में कितना है, नौ है। अच्छा ये बताओ यहाँ पर दोनों में क्या है, माइनस लगा है ना, तो ये माइनस माइनस कट जाएगा, अर्थात माइनस जब एक से जो गुणा करोगे अंश हर में तो दोनों क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो हम कामा करके चलो एक लाइन लिख देते हैं, नहीं तो कहोगे तुरंत हल कर दिए। माइनस तीन बटे क्या है, तेरह है, ठीक है। तो इसका मतलब यही हुआ है कि ये दोनों क्या है, प्लस में समझना, ठीक है, इसको प्लस में समझोगे तो सीधे इस बात इसमें हल करने की ज़्यादा आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। क्यों नहीं आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि जो है ये पहले से हल किया गया है, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। देखो पहले समझो, एक लाइन चलो बढ़ा देते हैं, तो ये माइनस पाँच बटे कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, ठीक है, कामा लगा गया है। अब ये माइनस माइनस कट जाएगा, या जब एक से जब गुणा करोगे अंश व हर में तो ये कितना हो जाएगा, तीन बटे में कितना हो जाएगा, तेरह। अब साफ ही साफ आपको दिख गया तुरंत कि ये जो है छोटा हो गया, ये बड़ा हो गया, ठीक है, ये क्या हो गया, ये बड़ा हो गया, ठीक है। तो आंसर कितना आ जाएगा, आंसर इसमें कितना हो जाएगा, तीन बटे जो है तेरह ही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। उसमें तो बड़ी पूछा गया ना कि कौन सा बड़ा होगा, ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा बताओ कितना होगा, यही वाला बड़ा होगा, अर्थात कौन सा, ये वाला माइनस तीन बटे माइनस तीन बटे माइनस तेरह, माइनस तीन बटे माइनस तेरह क्या हो जाएगा, यही संख्या क्या होगी, यही परिमेय संख्या बड़ी होगी, है ना। उन्होंने बोला था ना कौन संख्या बड़ी है, यानी कि कौन परिमेय संख्या बड़ी है, तो यही बड़ी है इसमें। बताइए इसमें क्या नहीं समझ में आएगा आपको, इतना अब आपको डीपली समझा दे रहे हैं। अब आप किसी और चैनल पर देखोगे ना इतना डीपली कोई बताता नहीं है, फिर भी आप लोग लाइक और शेयर नहीं कर रहे हो। चलो ले चलते हैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। देखिए क्वेश्चन नंबर टू में लिखा गया है कि निम्नांकित दो परिमेय संख्याओं में कौन क्या है, छोटी है। अभी तक तो बड़ी पूछा है, अब क्या पूछ लिया, छोटी पूछ लिया। भाई अभी तक जो है बड़ी पूछा था, कौन बड़ी परिमेय संख्या है, लेकिन अब क्या पूछ लिया, छोटी कौन है। तो कोई दिक्कत नहीं है, हम कोई सवाल नहीं छोड़ेंगे, आपको पूरा बताएंगे, क्योंकि अगर छोड़ देंगे ना तो कुछ लोग कहेंगे नहीं सर वो छोड़ दिए थे आप। चलो क्वेश्चन नंबर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ये टू का ये का वाला पार्ट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, अगर जिसको समझ में आ गया होगा ना एक ही बार में, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और जो लोग स्किप कर देते होंगे, भगाते होंगे ना इधर उधर, उन्हें नहीं समझ में आएगा, हम दावे के साथ बोल सकते हैं। चलो टू का का वाला देखो, माइनस क्या है चार बटे कितना है नौ, ठीक है, कामा किया गया है। उसके बाद कितना है पाँच बटे कितना है माइनस नौ है। अब इसमें छोटी बताना है आपको, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, इसमें क्या बताना है, छोटी बताना है। तो एक लाइन आप बढ़ा लो, देखो हम एक लाइन बढ़ाना चाहते हैं, देखो इसको लिख सकते हैं माइनस चार बटे नौ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। जब यहाँ पर क्या करोगे, माइनस एक्स अंश व हर में गुणा करोगे, यानी कि हर को धनात्मक बनाओगे, तो ऊपर वाला क्या बन जाएगा, ऊपर वाला क्या हो जाएगा माइनस बन जाएगा, नीचे वाला क्या हो जाएगा प्लस बन जाएगा, ठीक है। अब यहीं से आप देख के बता सकते हो कि कौन छोटी कौन बड़ी है। भाई ये जो है हर तो दोनों बराबर हो गया, सेम हो गया। अब अंश वाला देख लो, यहीं से तय कर लो कौन छोटी है कौन बड़ी है। तो आपको छोटी बताना है, तो छोटी वाले तो यही हो जाएगा ना, ये वाला क्या हो जाएगा छोटी हो जाएगी और ये बड़ी हो जाएगी। तो हमको छोटी बताना है तो क्या हो जाएगी छोटी, अगर ये इधर, अगर इधर का मुंह खोल दिए क्या है बड़ी है, तो इधर क्या हो जाएगी छोटी हो जाएगी। तो हम आंसर यही बता देते हैं कि नहीं बताओ, अगर चिन्ह लगाना है तो ऐसे कर दो, ये वाली बड़ी है और जिस इधर मुंह बंद रहता है वो उधर क्या हो गया छोटी हो जाएगी, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर क्या होगा, ये वाली छोटी हो गई, तो ये हो जाएगा आंसर कितना हो जाएगा माइनस दस, सॉरी ये अगर इसको लिख लो माइनस कितना, ये देख लो पाँच बटे नौ, और इसका भिन्न क्या था, इसका जो आ, क्या था परिमेय संख्या क्या थी, ये वाली परिमेय संख्या थी, अर्थात क्या लिखोगे पाँच बटे कितना माइनस नौ, यही क्या है छोटी है, यही क्या है छोटी है, ठीक है। कोई दिक्कत तो नहीं हुई ना आपको। हाँ पाँच बटे में माइनस नौ क्या है छोटी है, ठीक है। ये वाली समझ में आएगी नहीं आपको। हाँ देखो दूसरे का खा वाला पार्ट आप देखो तुरंत जल्दी से, टू का खा वाला नंबर, टू का खा देखो तुरंत, अब देखो ये वाला खा वाला में लिखा गया, कितना लिखा गया है, छः बटे में कितना है, ग्यारह है, कामा कर दिया गया है, और माइनस सात बटे में कितना है, माइनस ग्यारह है। इसमें तो तुरंत आप बता लोगे, कोई दिक्कत ही नहीं है, कौन छोटी कौन बड़ी है, ठीक है। चलो एक लाइन हम बढ़ा दे रहे हैं। अच्छा ये बताओ, इसको लिख सकते हैं कितना, छः बटे में ग्यारह ना, बोलो कामा कर दी, ये कामा है। अच्छा जब माइनस एक से जब अंश व हर में गुणा करोगे तो क्या कितना बन जाएगा, सात बटे में ग्यारह बन जाएगा। दोनों का हर समान है, देखो यहाँ पर दोनों का हर क्या है, दोनों का हर तो समान है। अब अंश के देख लो, अंश क्या है, ये छोटा है ये बड़ा है, तो छोटा पूछा है तो ये छोटी हो जाएगी, ठीक है, ये क्या हो जाएगी, छोटी हो जाएगी, तो ये बड़ी हो जाएगी और ये छोटी हो जाएगी। तो इसको, इसका जब आंसर लिखना होगा तो छोटी लिखना है तो क्या बोलोगे, क्या इसका आंसर कितना हो जाएगा, छः बटे में क्या हो जाएगी, ग्यारह, छः बटे में क्या है, ग्यारह क्या हो जाएगी, छोटी हो जाएगी। उन्होंने छोटी पूछा है तो छोटी लिख दो आप बस। दूसरे खा हो गया। अब गा वाला देख लो तुरंत, चाहे टू का गा देख लो तुरंत, टू का गा नंबर देख लो, टू का गा, टू का गा में लिखा गया है कितना, आ, हाँ सोलह बटे कितना है, माइनस सात, ठीक है, ये है कितना, सोलह बटे में कितना, सोलह बटे में कितना है, माइनस सात, कामा कर दिया गया है। अब तीन है ना, तो तीन है, बताओ तीन है तो तीन बटे एक लिख सकते हैं नहीं, कह दो हाँ लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। किसी भी संख्या के नीचे हम जो है बटे एक कर सकते हैं। जब हर को धनात्मक बनाओगे तो क्या बन जाएगा इसमें, इसमें हो जाएगा माइनस ऊपर कितना सोलह हो जाएगा, नीचे कितना हो जाएगा सात हो जाएगा, और ये तो हमेशा पहले धनात्मक में है, यानी तीन बटे एक हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ आप देखोगे छोटी पूछा है, इसमें माइनस लग गया है, ये छोटी हो गई, तो इसका आंसर क्या होगा, ये बड़ी हो गई और ये छोटी हो गई, तो आंसर क्या हो जाएगा, इसका जो आंसर क्या हो जाएगा, ये वाला आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये वाला क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा, यानी छोटी हो गई, ठीक है। कोई दिक्कत तो हो रही है क्या आपको, बताओ। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो टेलीग्राम का जो ग्रुप है, टेलीग्राम जो ग्रुप बनाए हैं उसका लिंक इसी वीडियो में ऊपर आई बटन के रूप में लिंक दे दिया गया है, उस पर जैसे ही क्लिक करोगे वैसे आपको थोड़ी देर जो है आपके अगर नेट, आपके फ़ोन में नेट चलेगा ना तो तुरंत आपको वहाँ पर पहुँच जाओगे उस ग्रुप पे। और हाँ, अगर आपके फ़ोन में जो है, किसी के फ़ोन में जो है सी जो है जो हम बोल रहे हैं उसको लिख लिख के आ रहा है, तो वीडियो में जो है ध्यान दीजिएगा, आपके वीडियो में कहीं बीच में क्लिक करोगे ना, कहीं कहीं बीच में लिखा होगा सी सी, तो उस पर क्लिक कर दोगे वो जो हम बोल रहे हैं वो लिख कर जो है नहीं आएगा फिर बार बार, ठीक है, तो वो हट जाएगा अपने आप। देखिए अब लेते हैं क्वेश्चन नंबर जो है टू का घा नंबर, ठीक है। टू का कौन सा नंबर, ये है घा नंबर है। देखिए क्या लिखा गया है यहाँ पर, ध्यान दो, यहाँ लिखा गया है फोर अपान कितना माइनस थ्री, कामा कर दिया गया है बीच में, और माइनस आठ अपान कितना नौ है, ठीक है, माइनस एट अपान नाइन। अब ये बताना है आपको कि ये छोटी कौन है, इसमें छोटी बताना है। तो चलो एक लाइन जब बढ़ाओगे, जब एक लाइन आप बढ़ाओगे तो माइनस एक्स अंश हुआ हर में इसमें गुणा करोगे, क्योंकि हर को धनात्मक बनाओगे, तो ऊपर कितना हो जाएगा, यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा माइनस चार बटे में कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक है। और ये तो वैसे रहेगा, ये वाला तो वैसे रहेगा, माइनस कितना आठ बटे में कितना नौ हो जाएगा, ठीक है, ये तो ऐसे रहेगा। तो आप यहाँ पर थोड़ी देर के लिए क्या कर लो, यहाँ पर जो है ए व बी वाला कंसेप्ट अपना लो, ठीक है, ए व बी वाला कंसेप्ट अपना लो। कहने का मतलब इसको मान लो क्या ए, ठीक है, और इसको मान लो क्या बी, इसको मान लो क्या सी, और इसको मान लो क्या डी। जब ऐसे ना समझ में आए तो बता रहे हैं, ठीक है। अगर आपको दिख रहा है तुरंत जो है तो कोई बात ही नहीं, लेकिन जब कभी नहीं समझ में आता तो ऐसे जो है क्या कर लो, बना लो, इसका गुणा इधर करो, इसका गुणा इधर करो आप, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जब आप ए गुणे डी करोगे, ए गुणे डी करोगे तो आप पाओगे माइनस चार है ये, माइनस चार गुणे में कितना हो जाएगा नौ, तो आप बताओगे चार नौ छत्तीस कितना हो जाएगा, माइनस छत्तीस हो गया, ठीक है, माइनस छत्तीस हो गया यहाँ पर, ओके। जब आप बी गुणे सी करोगे, यानी कि बी गुणे सी करोगे, ऐसे आपके उदाहरण में दिया गया है, यानी आपके सवाल में, यानी कि आपके बुक में दिया गया है, यहाँ पर दिया गया है कितना माइनस आठ है, तो माइनस आठ गुणे में कितना कर लोगे, तीन है ये, तो ये हो जाएगा आठ त्रिक चौबीस, कितना हो जाएगा माइनस चौबीस हो गया, बोलो, ठीक है, ओके। तो ये बताओ अब यहाँ पर आपको देखना है कि माइनस छत्तीस बड़ा होता है कि माइनस चौबीस बड़ा होता है। अब बताओ माइनस छत्तीस है यानी कि आपको छोटा बड़ा आपको बताना है, तो ये कहोगे ये जो है बड़ा हो जाएगा, ये छोटा हो जाएगा, तो उसमें छोटा बताया है, छोटा छठे के लिए बोला है ना कि छोटा कौन सा है, तो चार, जिसका अंश क्या होगा चार होगा, कहने का मतलब चार ये वाला है, ठीक है ना, तो चार ये वाला है, देखो यही वाला तो चार है ना इसके अंश वाला, तो इसका जो आंसर होगा कितना होगा, ये वाला होगा, ये वाला होगा, ठीक है, ये वाला होगा, ठीक है। कोई दिक्कत तो हो तो बताओ, कोई दिक्कत हो आपको तो हमें बताइए। यानी चार बटे माइनस तीन क्या हो जाएगी, छोटी हो जाएगी, अगर बड़ी पूछता तो ये वाली बड़ी हो जाएगी, ठीक है। हाँ, यानी टू का पूरा हो गया पार्ट। अब क्वेश्चन नंबर तीन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री में लिखा गया है निम्नांकित, देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री में लिखा गया है निम्नांकित प्रश्नों में उत्तर के चार विकल्प दिए गए हैं। कितने विकल्प दिए गए हैं? चार विकल्प दिए गए हैं, ठीक है, जिनमें से एक सही है। क्या है? एक सही है। सही उत्तर छांटिए। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, यानी कि का वाला, तीसरे का का वाला पार्ट में लिखा गया है कि परिमेय संख्या, परिमेय संख्या कौन से दिया गया है, कौन से दिया गया बताओ? ये चार बटे में कितना है, माइनस चार बटे में क्या है, अठारह है। देखो माइनस चार बटे में क्या है, अठारह है, के समतुल्य परिमेय संख्या है, यानी इसके समतुल्य कौन सा परिमेय संख्या है। चलो तीसरे का वाला हम आपको हल करके बताते हैं, ऐसे नहीं हल मतलब तुरंत टिक लगा देना आपको, ठीक है, इसको आपको हल करना है बाकायदा। देखो चलो समझो पहले तीसरे का का नंबर, इसके समतुल्य, किसके समतुल्य, यानी कि कौन सा क्वेश्चन है, माइनस चार बटे में क्या है, अठारह है, इसके समतुल्य क्या होगा बताओ। अच्छा समतुल्य बनाना है आपको तो आपके मन में ये चल रहा होगा कि समतुल्य कैसे बनाया जाए। समतुल्य का मतलब उसको काट छांट के छोटा कर दो, ठीक है, काटने छांटने पर छोटा कर दो, जो कुछ आएगा वही समतुल्य बन जाएगा। कहने का मतलब सरलतम रूप, सरलतम रूप जो है अभ्यास ए और बी जो है आप लोग देखे होंगे ना, तो सरलतम रूप जो है आपको अच्छे से आता होगा, ठीक है। देखो अभी तक हमने कोई क्वेश्चन कोई अभ्यास छोड़ा नहीं है, जो लोग ना देखे हों तो प्लेलिस्ट पर जो है क्लिक कीजिए। वो लोग प्लेलिस्ट में जब क्लिक करोगे ना, वहाँ पर ए टू जेड अभ्यास आपको सामने खुल के आ जाएंगे। जो अभ्यास आपको पढ़ना है उस पर क्लिक करके तुरंत पढ़ सकते हो, ठीक है। चलो देखो, अच्छा ये बताओ, ये जो है इसको हम काट सकते हैं नहीं बताओ? काट सकते हैं, यानी दो से भाग करोगे, पहले दो से इसको भाग करोगे तो दो दूना चार हो जाएगा। अब दो से अगर इसको काटे हैं, दो से इसको भी काटो, दो नवा कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। तो ये जो बनेगा वो कितना बनेगा, ये माइनस दो हो जाएगा ऊपर, कितना हो जाएगा, माइनस दो हो जाएगा ऊपर, और नीचे कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। तो जो आया हमारे पास कितना आया, माइनस दो बटे नौ किसके समतुल्य है, माइनस चार बटे अठारह के समतुल्य होगा। तो अगर इसी को हम क्या कर दें, माइनस एक से जो है गुणा कर दें, माइनस एक से गुणा कर देंगे तो ऊपर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, नीचे कितना हो जाएगा, नौ एक कम क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा, माइनस नौ हो जाएगा। तो दो बटे माइनस नौ आगे नहीं बताओ, दो बटे माइनस नौ आया। हालांकि हमको बनाना इसके समतुल्य ही है। अगर आप फिर से अगर इसको इतना से इतने से इतना फिर लाओगे तो लाना चाहोगे तो फिर ला जाओगे। देखो कह दो कैसे, फिर देखो अगर दो से इसमें गुणा करें, फिर दो से इसमें गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, दो दूना चार ऊपर और नौ दूनी कितना अठारह, फिर तो इतना। कहने का मतलब ये है अगर दो से हम गुणा कर दें, इसी में इसी में दो है, दो से गुणा करोगे दो दूना चार, ऊपर चार आ गया, नीचे दो से गुणा करोगे नौ दूनी अठारह, यहाँ पर अठारह आ जाएगा। अब रही बात ऊपर माइनस है नीचे प्लस है, तो जो है माइनस एक से जब फिर गुणा करोगे तो ये जो है प्लस हो जाएगा, ऊपर क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा ऊपर माइनस नीचे प्लस हो जाएगा। बात क्लियर है कि नहीं बताओ?
हाँ, तो इसका आंसर क्या होगा बताओ, इसका आंसर क्या होगा, पहले वाला ही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। पहले वाला क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, तीसरे का पहला वाला। देखिए थ्री के ख थ्री के ख वाले में लिखा गया है कि परिमेय संख्या तीन बट्टे पाँच, देखो परिमेय संख्या कितना है, तीन बट्टे में क्या है, पाँच है, से बड़ी परिमेय संख्या, इससे बड़ी परिमेय संख्या क्या हो सकती है बताओ। इसमें अगर देखोगे तो कोई दिक्कत नहीं, देख ही बता सकते हो भाई। तीन बटे पाँच जो है, ऊपर तीन है नीचे पाँच है, ऊपर तीन यानी तीन से बड़ी, देखो तीन से बड़ी ये चार भी हो सकती है ना, लेकिन ये तो नहीं हो सकती क्योंकि माइनस लगा हुआ है, ये हो सकता है, लेकिन सबसे ज़्यादा तो ये बड़ी परिमेय संख्या है ना, कितना सात बटे कितना दस है, तो इसको देख के बता सकता हूँ। इसमें ज़्यादा हल करने का आवश्यकता हो तो बताओ। जो लोग कंसेप्ट हमारा समझ जाते हैं उनको हल करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, देख कर बता सकते हैं, ठीक है। देखो तीन बटे पाँच से बड़ी परिमेय संख्या अगर स, देखो ये भी परिमेय संख्या बड़ी है लेकिन इससे ज़्यादा बड़ी परिमेय संख्या नहीं है, तो हम बोल सकते हैं आंसर क्या होगा, ये वाला होगा, यानी सात बटे कितना दस होगा, ठीक है ना। कोई दिक्कत हो बताओ हमको। अब देखो ग नंबर, देखो ग नंबर यानी कि तीन का ग नंबर देखो लिखा गया परिमेय संख्या चार बटे नौ, परिमेय संख्या कितना है चार बटे नौ से छोटी परिमेय संख्या। अब कहा छोटी, अब इससे छोटी कौन सी परिमेय संख्या होगी ये बताना है आपको। अब अच्छा ये बताओ, विकल्प आपको चार ठे दिखा गया है, यानी चार विकल्प आपके सामने है, एक दो तीन चार, चार विकल्प हैं। क्या चारों विकल्प में जो है माइनस लगा है? नहीं ना, लेकिन एक पे जो है विकल्प फर्स्ट वाले भी जो है माइनस लगा है, तो ये इससे तो छोटी यही होगी क्योंकि इससे ये वाली भी बड़ी है, ये वाली भी बड़ी है, ये वाली बड़ी है। लेकिन देखा जाए तो इससे छोटी यानी चार बटे नौ से छोटी कौन सी परिमेय संख्या है, तो ये वाली परिमेय संख्या है, क्योंकि माइनस इसमें लग गया है इसलिए छोटी हो गई। इसमें हल करने की आवश्यकता नहीं आपको, देख के बता सकते हो, ठीक है। अब कुछ लोग कहेंगे नहीं हल करके आप बताइए, इसमें क्या हल करें। अगर जो लोग कंसेप्ट हमारा समझ जाते होंगे ना, उनको हल करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। आपके अगर सवाल में अगर एग्जाम में आ गया हल, इसमें परिमेय संख्या से छोटी परिमेय संख्या, तो उसमें टिक करने रहेगा बस आपको। ऐसे विकल्प आ गया आपके एग्जाम में जो है परीक्षा में, तो ऐसे क्वेश्चन आएगा तो आपको टिक करना रहेगा बस, ठीक है। हाँ चलो ये देखो आ, कौन सा है, आ, तीसरे का घ वाला पार्ट, घ वाला परिमेय संख्या जीरो बटे पाँच से बड़ी परिमेय संख्या है, यानी कि जीरो बटे पाँच से बड़ी परिमेय संख्या है। तो ये बताओ ये क्या है, ये तो माइनस में है, छोटी हो जाएगी, हमको बड़ी छांटना है। किससे बड़ी छांटना है, इससे हमको बड़ी छांटना है, यानी बड़ी ले आना है। तो ये भी माइनस में है, ये भी क्या हो जाएगा, छोटी हो जाएगी, ये भी माइनस में छोटी हो जाएगी। लेकिन अगर देखा जाए क्वेश्चन नंबर यानी कि विकल्प दो पर, विकल्प दो पर ध्यान दो, इसमें जो है दूसरे वाले विकल्प में दिख रहा है कि इसमें ऊपर अंश में भी माइनस, नीचे हर में भी माइनस, तो ये जो है माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, जब एक से गुणा करोगे किससे, माइनस से, से अंश व हर में जब गुणा करोगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। तो हम कह सकते हैं कि क्या हो गया, हम कह सकते हैं कि जीरो बटे माइनस पाँच से बड़ी जो है परिमेय संख्या कितना हो जाएगी, माइनस दो बटे सात हो जाएगी, ठीक है। हाँ, अब क्वेश्चन नंबर लेते हैं कितना, फोर नंबर, क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में लिखा गया है कि अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखकर खाली स्थान, यानी कि इस खाली स्थान में जो है ये चिन्ह लगाओ, ये चिन्ह लगाओ और ये चिन्ह, इस बराबर चिन्ह जो है लग गया है, तो में से जो उपयुक्त हो भरिए, ठीक है। चलो इसको हल करते हैं आप पहले। देखो ये माइनस चार बटे सात है और छः बटे क्या है तेरह है, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर आपको दिख रहा है साफ साफ कि ये क्या है, चार माइनस में है और ये क्या है प्लस में है, तो बड़ा कौन होगा ये बताओ। आपको आपके सामने साफ साफ दिख ही रहा है कि ये वाला क्या है, बड़ा है, तो इसके तरफ मुँह खोल दो बस, इसके तरफ क्या कर दो, ये वाला चिन्ह लगा दो, इसके तरफ ये वाला मुँह लगा दो, ये बड़ा हो गया, ठीक है। अब देखो ये वाला, अगर इसको हल करके देखा जाए तो से अगर इसको मान लो ए, इसको मान लो बी, इसको मान लो सी, इसको मान लो डी, तो यहाँ कितना हो जाएगा पचोम पच्चीस, ये तो मान लो पच्चीस हो गया, माइनस पच्चीस हो गया, और ये कितना हो जाएगा, और चार सत्ते कितना अट्ठाईस हो जाएगा, ये अट्ठाईस हो जाएगा, चार सत्ते कितना हो जाएगा अट्ठाईस हो जाएगा, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पर चिन्ह लगाने की बात आ जाएगी। अगर हल करोगे, अगर यदि हल करना चाहो तो, हल करना चाहो तो क्या हो जाएगा, तो बड़ा बताओ पच, पच्चीस क्या है, माइनस ये पच्चीस है और माइनस कितना अट्ठाईस है, तो ये छोटा हो जाएगा, ये वाला क्या हो जाएगा बड़ा हो जाएगा, ये छोटा हो जाएगा, ये वाला क्या हो जाएगा बड़ा हो जाएगा। तो चिन्ह किस किधर खोलोगे बताओ, चिन्ह तो इधर खोलोगे ना, ये वाला इधर खोल दोगे, ये चिन्ह इधर खोल दोगे, ठीक है ना। अगर आपको कंसेप्ट अगर क्लियर हो गया तो अपने हल कर सकते हो, नहीं इसका गुणा इधर इधर, इसका गुणा इधर करके देख लो, ये इधर क्या रहा है सच्चों का अट्ठाईस माइनस अट्ठाईस हो गया, पचों पच्चीस कितना माइनस पच्चीस हो गया, इधर ये वाला पच्चीस हो गया, ठीक है। वैसे कितना हो रहा है बताओ, तो माइनस पाँच बटे सात क्या हो गया, ये बड़ा बड़ा हो गया, तो इधर मुँह खोल दो बस, ठीक है। अब यहाँ पर देख लो आप, यहाँ पर देखोगे तो इसको हल कर लो, चाहे कहो तो हल करके दिखा दें, चलो देख लो। अच्छा आ, चार का का वाला गा देखो, ये चार का गा नंबर देखो, ठीक है, इधर देख लो। अच्छा माइनस सात बटे आठ है, चलो इसको हल कर दे रहे हैं, माइनस सात बटे कितना आठ है, अब जो है कितना है इक्कीस बटे माइनस चौबीस है, इक्कीस बटे में कितना है माइनस चौबीस है। अब जो है बीच में चिन्ह लगाना है आपको है, तो मान लो इसको क्या है, चलो इसको हल कर दे रहे हैं पहले, ऐसे संक्षेप बना लो पहले, चाहे संक्षेप बना लो, संक्षेप बनाने के लिए जो है इन दोनों में क्या चिन्ह लगेगा भाई, हम ऐसे समझो, ये इक्कीस है माइनस कितना चौबीस है, तो तीन से पहले काटो, पहले किसको काटोगे, इसको काट लो तीन से, तीन सत्ते कितना हो जाएगा इक्कीस, और तीन आठ कितना हो जाएगा चौबीस हो जाएगा। तो यहाँ पर ये वाला आ जाएगा सात बटे आठ हो जाएगा नीचे। जब जो है माइनस एक से अंश हर में गुणा करोगे ना तो ये भी क्या हो जाएगा माइनस सात और नीचे कितना हो जाएगा ये आठ हो जाएगा। कहने का मतलब ये जो है माइनस सात बटे आठ ये भी आया और माइनस सात बटे आठ ये भी आया हुआ है, ठीक है। तो जो है हम इस इन दोनों में, इन दोनों परिमेय संख्या में क्या लगाएंगे, बराबर चिन्ह लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या लगाओगे बताओ, यानी कि ग नंबर में क्या लगाओगे, बराबर चिन्ह लगाओगे ऐसे, ठीक है, बराबर चिन्ह लगाओगे, ओके। अब यहाँ पर तो हल करने का आवश्यकता नहीं पड़ रही है, क्यों? क्योंकि इन दोनों में क्या है, इन दोनों में जो है साफ साफ दिख रहा है कि ये दोनों क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और ये नौ है ये आठ है, ऊपर वाला अंश वाला देखो अंश क्या है जिसका बड़ा है, अंश यही इसी का बड़ा है ना नौ वाले का, तो ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो चिन्ह क्या हो जाएगा, चिन्ह जो है ये क्या हो जाएगा, इधर चिन्ह लगा दो, इधर वाला कर दो, इधर मुंह खोल दो, बस हो गया, ओके, ठीक है। कोई दिक्कत हो कहीं पर तो तुरंत जो है कमेंट आप कीजिएगा। और हाँ, अगर आपको समझ आ रहा है तो लाइक और शेयर करने में कोई कोताही मत करो, क्योंकि जो लोग लाइक और शेयर करते हैं ना उन्हीं की वीडियो, उन्हीं के पास हमारी वीडियो पहुंचती है, हम इतना बता सकते हैं। और हम अब जो है कुछ काम ऐसा करेंगे ना, जो लोग लाइक और शेयर करेंगे उन्हीं के पास हमारी वीडियो पहुंचेगी, और जो लोग लाइक और शेयर नहीं करेंगे उनके पास हमारी वीडियो नहीं पहुंचेगी, नहीं उनके फ़ोन में जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव लिखा गया है, निम्नांकित परिमेय संख्याओं को आरोही क्रम में, आरोही क्रम में समझते हो नहीं, आरोही क्रम मतलब बढ़ते हुए क्रम होता है, ठीक है, आरोही क्रम का मतलब होता है बढ़ते हुए क्रम, ओके। चलो पहले आरोही क्रम को थोड़ा सा समझ लो, पहले आरोही क्रम होता क्या है, आरोही क्रम, ठीक है, आरोही क्रम होता क्या है पहले इसको अच्छे से समझिए, तभी अगर आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया, यानी कि थ्योरी आपको समझ में आ गया कि आरोही क्रम किसे कहते हैं, तो आप लोग हल कर लोगे। आरोही क्रम होता है, आरोही क्रम को बोलते हैं बढ़ते हुए क्रम, ठीक है ना। क्या होता है आरोही मतलब क्या होता है, बढ़ते हुए क्रम होता है, ठीक है। आरोही क्रम अगर कहीं पर लिखा रहे तो आप समझ जाओ कि किस क्रम में बोल रहा है, बढ़ते हुए क्रम में बोल रहा है, ठीक है, बढ़ते हुए क्रम बोल रहा है, ओके। हाँ, अब बढ़ते हुए क्रम मतलब आगे की ओर, बढ़ते हुए क्रम का मतलब समझ रहे हो ना, बढ़ते हुए क्रम का मतलब होता है आगे की ओर, आगे की ओर मतलब आगे की संख्या, आगे की ओर या आगे की संख्या, आगे की ओर, ठीक है।
ओके, समझ में नहीं बात? आगे की ओर, आरोही मतलब आगे की ओर, अवरोही मतलब पीछे की ओर, आरोही मतलब बढ़ते हुए क्रम। चलो यहीं पर तुम आपको अवरोही समझा देते हैं। देखो आरोही और अवरोही दो चीज़ होता है। देखो अवरोही कहीं पर अवरोही, देखो नीचे लिखा होगा अवरोही, ठीक है। अगर यहीं पर आपको समझा देना तो दोनों बात समझ आएगा, आ जाएगी। अवरोही, ठीक है, अवरोही, अवरोही क्रम, एक ही लाइन में आप जो है समझ लीजिए, मतलब कहने का मतलब जो है यहीं पर समझ लीजिए। देखो अवरोही का मतलब हमने देखो यहाँ पर नीचे लिखा गया अवरोही, ठीक है, दोनों बात समझ लीजिए यहीं पर। आरोही क्रम का मतलब होता है बढ़ते हुए क्रम, तो अवरोही क्रम का मतलब होता है, अवरोही क्रम का मतलब क्या हो जाएगा, घटते हुए क्रम हो जाएगा ना। बोलो अव जब लग जाएगा तो आप समझ जाइए कि क्या बोल रहा है, घटते हुए क्रम, घटते हुए क्या हो जाएगा, क्रम हो जाएगा, ठीक है, यानी कि घटते हुए क्रम। ओके, अगर यहाँ आपको हमने बताया आगे की ओर और मतलब बढ़ते हुए क्रम का मतलब आगे की ओर, तो घटते हुए क्रम का मतलब क्या हो जाएगा, पीछे की ओर, ठीक है ना, पीछे की ओर, पीछे की ओर। घटते क्रम का मतलब हो जाएगा क्या, पीछे की ओर हो जाएगा। ओके, हाँ, आप जैसे समझो इन दोनों में समझो, कंसेप्ट क्लियर करो पहले। जैसे आगे की ओर मतलब कोई संख्या दे दिया गया है, यहाँ पर एक है तो एक के बाद क्या आएगा, दो आएगा, एक दो के बाद क्या आएगा, तीन आएगा, ये तो बढ़ रहा है, आगे की ओर जा रहा है, तीन के बाद आएगा चार आएगा, ऐसे। अगर अवरोही कह दिया जाए, क्या कह दिया जाए, अवरोही, तो इसके सबसे पहले ज़्यादा वाला मतलब सबसे किनारे उधर से चलोगे, पीछे की ओर चलोगे, पहले चार आएगा, चार से कम तीन, तीन से कम दो, दो से कम एक। तो ये जो लिखा गया ये अवरोही क्रम में लिखा गया, और ये जो लिखा गया है आरोही क्रम में लिखा गया है। इसको इंग्लिश में बोलते हैं, अगर कुछ लोग इंग्लिश में अगर समझे समझना चाहें तो इसको इंग्लिश बोलते हैं असेंडिंग ऑर्डर, इसको बोलते हैं डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है ना भाई। अंग्रेजी तो हम नहीं पढ़ा रहे हैं, इसलिए जो है हम आपको फिलहाल बता रहे हैं। इसको इंग्लिश बोलते हैं असेंडिंग ऑर्डर और इसको बोलते हैं डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। चलो अब क्वेश्चन नंबर लेते हैं, क्या फाइव लेते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फाइव हल करने चल रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव अगर इतना ना समझाते ना तो आपको समझ में आता ना, ठीक है। चलो ये क्वेश्चन पहले नोट कर लेते हैं। ये कितना लिखा गया है, तीन बटे में कितना पाँच है, फिर ठीक है माइनस कितना है सात बटे में कितना दस है, और कामा करके लिखा गया है कितना आठ बटे में कितना है माइनस पंद्रह है, और फिर कितना लिखा गया है माइनस सत्रह बटे में कितना है, माइनस सत्रह बटे में कितना है, माइनस तीस है, ठीक है। ये जो है लग गया है क्वेश्चन। अब जब इतना लग गया है तो इसको हल करने के लिए पूरा मतलब व्यवस्थित रूप समझिए, इसको बहुत सारे लोग हल नहीं कर पाएंगे, हम जानते हैं। इसमें प्रॉब्लम कहाँ आएगी वो भी आपको हम बता देंगे। एक भी स्टेप अगर मिस किए तो नहीं समझ में आएगा, पक्का है, हम आपको बता रहे हैं। पहले इसको बारीकी समझिए। चलो सबसे पहले एक काम करो, अगर इस क्वेश्चन को हल करना है, आरोही क्रम में लिखना है, तो सबसे पहले एक काम करो, क्या करो, करो कि एक लाइन में नीचे लिख दो कि हर को धनात्मक बनाने पर, ठीक है। क्या लिखोगे, हर को धनात्मक बनाने पर, हर को, हर को धनात्मक बनाने पर, क्या चीज़, हर को क्या करने पर, धनात्मक बनाने पर, ठीक है। जब हर को धनात्मक बनाओगे तो ये धनात्मक इसका हर है ऑलरेडी, इसका धनात्मक ऑलरेडी है, लेकिन ये वाला और ये वाला धनात्मक नहीं है। तो यहाँ पर क्या करोगे, इस वाले में क्या करोगे, माइनस एक्स से अंश व हर में गुणा करोगे तो ये माइनस में हो जाएगा, ये प्लस में हो जाएगा, और ये दोनों माइनस में है तो ये क्या हो जाएगा, सत्रह बटे तीस हो जाएगा, ठीक है। बात समझ में नहीं, एक लाइन समझ में आएगी नहीं आपको। चलो इसको हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं आप, तीन बटे पाँच लिख सकते हैं, सॉरी हाँ कामा यहाँ बीच में लगाना आपको, तो ये हो जाएगा सात बटे क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा, कामा यहाँ लगेगा बीच में, सॉरी यहाँ ये तो ठीक है, माइनस सात बटे के तो दस हो जाएगा। अब ये हो जाएगा माइनस से जब गुणा करोगे तो ये ऊपर वाला क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आठ माइनस आठ बटे कितना हो जाएगा, ये पंद्रह हो जाएगा। फिर कामा करो, अब यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर सत्रह बटे में कितना हो जाएगा, ये तीस हो जाएगा, ठीक है। बात समझ में आई कि नहीं बताओ। पहला वाला दूसरा स्टेप क्या हुआ, पाँच नीचे वाले, नीचे जितना है मतलब पाँच दस पंद्रह तीस, इन सब का एलसीएम ले लो। एलसीएम मतलब समझते हो नहीं, लासा। अगर जो लोग लासा ना समझाते हो बताओ, हम समझा दें लासा लेना। अगर लासा मासा नहीं जिनको नहीं आता है तो उसके लिए हम अलग से वीडियो बनाए हैं, ठीक है, लासा मासा की। तो इसी वीडियो में हम जो है वो लासा मासा की वीडियो लगा दिए हैं, उस पर क्लिक करके वो देख लीजिए तुरंत जो है लासा मासा कैसे निकालते हैं, ठीक है। अगर कहो तो आपको यही बता दें, जिसको लासा मासा लेना आता है तो उनको हम तुरंत यही, हालांकि लासा मासा बताएंगे तो फिर थोड़ा सा जगह कम पड़ जाएगा। देखो पाँच दस पंद्रह तीस का जो क्या हो जाएगा, लासा निकालोगे तो देखो पाँच दस तीस का लासा जब निकालोगे, इनका लासा किसका लासा, यानी कि लिखोगे पाँच दस पंद्रह और तीस का, यानी हर सभी परिमेय संख्या के हर का जो है क्या किए, लासा लिए, का लासा, का लासा, लासा मतलब लघुत्तम समापवर्तक। लासा कितना आएगा पता है? तीस आएगा ये। कितना आएगा? तीस आएगा। जिनको लासा लेना ना आता हो, हम बार बार बोल रहे हैं कि लासा वाली वीडियो तुरंत देख लीजिए, अभी जस्ट है इसी वीडियो में आपको मिल जाएगी। इसी वीडियो मतलब ऊपर लिंक दे दिया गए हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दिए हैं, उस पर क्लिक जैसे करोगे ना वैसे लासा मासा वाली वीडियो चलने लगेगी, ठीक है। अब इसका तीस लासा आ गया, ये जो है पाँच दस पंद्रह तीस का जो लासा आएगा वो तीस आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करो, ये जो मतलब अगला स्टेप होने चल रहा है, अब लिखो ऐसे तीन बटे में कितना पाँच, अब गुणे क्या कर दो, यही लासा कर दो, यही लासा मतलब तीस, तीस क्या हो जाएगा लासा, कामा करो। अब अब माइनस कितना लिखोगे, माइनस सात बटे में कितना दस लिखोगे। अब फिर गुणे कितना करोगे, फिर गुणे कितना करोगे तीस लिख दो, क्योंकि लासा से हम गुणा कर रहे हैं सभी में, क्यों, क्योंकि सभी का लासा निकाले हैं तीस आया है। अब माइनस आठ बटे में कितना लिखेंगे, पंद्रह लिखेंगे। अब फिर गुणे में कितना कर देंगे, तीस लिख देंगे, ठीक है। फिर कामा कर देंगे। अब ये सत्रह बटे कितना, सत्रह बटे में कितना हो जाएगा तीस, अब फिर गुणे में कितना हो जाएगा, गुणे में कितना हो जाएगा तीस हो जाएगा, ओके। हाँ, अब यहाँ पर आपको समझना है कि आप कुछ कटता है क्या। देखो गुणा का मतलब होता है ऊपर है, ये ये क्या है, इसका मतलब भाग है। तो अब इसको काट सकते हैं नहीं काट सकते हैं? हाँ काट सकते हो। देखो पाँच एक कम पाँच और पाँच छंग कितना हो जाएगा तीस हो जाएगा, ठीक है। क्लियर है कि नहीं बताओ। अब देखो दस एक कम दस और दस तीन कितना हो जाएगा तीस हो जाएगा, पंद्रह एक कम पंद्रह और पंद्रह दूनी कितना हो जाएगा तीस हो जाएगा। अब ये तीस से पूरा तीस कट गया, यहाँ पर एक आ गया, तो यहाँ पर बच कितना रहा है बताओ। चलो गुणक चिन्ह यहाँ पर है तो क्या हो जाएगा तीन छः अठारह, यहाँ पर कितना हो जाएगा बताओ, यहाँ पर हो जाएगा तीन छः कितना अठारह हो जाएगा, फिर कामा लग जाएगा, यहाँ पर कामा है। अब यहाँ माइनस सात है तो सात कितना हो जाएगा इक्कीस, माइनस कितना हो जाएगा इक्कीस, ये हो गया, ठीक है। फिर कामा कर दो, ये वाला कामा, यहाँ आठ है, यहाँ पर गुणे है, यहाँ दो है, तो आठ दूनी कितना हो जाएगा सोलह, कितना हो जाएगा माइनस सोलह हो जाएगा। फिर कामा कर दो आप, यहाँ पर क्या है कामा है। अब सत्रह गुणे एक हो जाएगा, सत्रह गुणे कितना हो जाएगा एक हो जाएगा, तो सत्रह कम कितना हो जाएगा सत्रह हो जाएगा। अब बात समझ में आएगी नहीं, उन्होंने पूछा था आरोही क्रम में, आरोही मतलब बढ़ते हुए क्रम, तो बढ़ता हुआ क्रम मतलब सबसे छोटी इसमें बताओ, सबसे छोटी इसमें क्या है, तो आप बताओगे सबसे छोटी क्या है, तो सबसे छोटी तो ये वाली हो जाएगी, इक्कीस वाली हो जाएगी, है कि नहीं, सबसे छोटी इक्कीस वाली हो जाएगी। तो इसे अगर लिखना चाहो तो लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर लिखना चाहो तो इक्कीस वाला इसे लिख दो, ये हो जाएगा माइनस इक्कीस, माइनस इक्कीस से इससे बड़ी, इससे बड़ी क्या हो जाएगी, माइनस इक्कीस से बड़ी कितना हो जाएगी माइनस सोलह हो जाएगी।
ना। फिर माइनस सोलह से बड़ी कितना हो जाएगा, फिर ये सत्रह हो जाएगी ना, ये सत्रह होगा, सत्रह होगा। अब सत्रह से बड़ा क्या कितना हो जाएगा, ये अठारह है, ठीक है। अब बात तो क्लियर हो गई नहीं आपको। चलो अब यहाँ पर आपको साफ साफ दिख रहा है कि इक्कीस, इक्कीस कौन किस वाले में है, इक्कीस किस में है, तो ये सात वाला है, तो सात बटे दस, सात बटे दस का मतलब क्या हो जाएगा, ये पहला रहेगा, सबसे शुरुआत में क्या रहेगा, माइनस सात बटे दस रहेगा। अगर आंसर आपको लिखना है तो लिख दो वहीं पर, कहीं पर क्या रहेगा, हम लिख दे रहे हैं, चलो यहीं पर जगह कम पड़ रहा है, हम यहाँ लिख दे रहे हैं, हम लिख दे रहे हैं कितना, माइनस सात बटे में कितना, दस लिख दे रहे हैं, ठीक है, कामा कर दिए, ओके। अच्छा ये बताओ उसके बाद क्या है, माइनस सोलह, माइनस सोलह कौन ये वाला है, ये वाला है माइनस सोलह, माइनस सोलह मतलब, मतलब लास्ट से दूसरा नंबर, लास्ट से दूसरा नंबर क्या है, लास्ट से दूसरा नंबर क्या है, ये वाला है ना, आठ बट्टे माइनस क्या है, पंद्रह है। तो यहाँ पर दूसरा नंबर क्या आएगा, आठ बट्टे में कितना हो जाएगा, माइनस पंद्रह यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, माइनस पंद्रह हो गया। फिर कामा कर दो आप। फिर ये सत्रह वाला है, सत्रह वाला कौन है बताओ, सत्रह वाला, ये सत्रह कौन सा है, सत्रह वाला क्या है, लास्ट वाला है, देखो सत्रह वाला लास्ट वाला है, तो सत्रह बटे तीस वही है, क्या है, सत्रह बटे तीस ये है। तो ऐसे देख लिया करो आप, इतना समझदार हो आप, तो ये हो जाएगा सत्रह बटे में कितना हो जाएगा, तीस हो गया। अब सबसे एक क्वेश्चन, सॉरी एक परिमेय संख्या बच रहा है, कौन सा, अठारह। अठारह कहाँ पर आया था बताओ, अठारह तो ये पहला वाला है, देखो अठारह यहाँ पर पहला है, और पहला का मतलब क्या है, ये तीन वाला है, जिसका अंश क्या है, तीन है, तीन का मतलब तीन बटे पाँच, तीन बटे पाँच मतलब ये वाला है, ठीक है ना। तो इसका मतलब यहाँ लिखेंगे कितना, तीन बटे में कितना, पाँच। तो यहीं पर क्या हो गया, यहीं पर जो है ये जो है आरोही क्रम में हो गया, ये किस में हो गया, ये आरोही क्रम में हो गया। हमारे में जगह नहीं बच रही थी थोड़ा सा, तो आप लोग जो आपको प्रॉब्लम हो तो पीछे कर लो, आप वीडियो को पीछे कर लो थोड़ा सा, तो आपको और अच्छा समझ आ जाएगा संभवतः, ठीक है। चलो अगर जिनको जो है ना समझ में आया हो इसमें, तो हम क्वेश्चन नंबर सिक्स ले रहे हैं और वही समझा देते हैं और इसको और अच्छा समझाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है मित्रों, जो लोग लाइक अभी तक ना किए हो प्लीज़ एक बार लाइक कर दीजिए, और आपके पास जो व्हाट्सअप ग्रुप बना हो, ठीक है, आपको व्हाट्सअप सब लोग चलाते हो, तो सभी लोग अपने अपने व्हाट्सअप में, व्हाट्सअप पे जितने लोग होंगे सबको पास क्या करो, भेज दो, तुरंत तुरंत भेज दो। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स बताते हैं आप। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, देखो निम्नांकित परिमेय संख्याओं को अवरोही क्रम में लिखिए। क्या बोल रहा है, अवरोही क्रम में, ठीक है, अवरोही क्रम में जो है आपको लिखना है। तो अवरोही तो समझ में आ गई आपको, तो चलो इसको हम विस्तार से पहले आपको समझा देते हैं। पहले इस क्वेश्चन को लिख लेते हैं, कितना लिखा गया है ये, ये जो है क्वेश्चन नंबर ये सिक्स है, इसको हम और अच्छे से डिटेल में आपको समझाने की कोशिश करेंगे। क्या है, चार बटे में कितना है, सात है, ठीक है, चार बटे में क्या है, सात है, फिर कामा कर दिया गया है, माइनस कितना, पाँच बटे में कितना, छः है, ठीक है, फिर कामा कर दिया गया है कितना, माइनस तीन बटे में कितना है, माइनस बारह है, फिर कामा कर दिया गया है कितना है, ग्यारह बटे में कितना है, ग्यारह बटे में कितना, माइनस चौबीस है। अब इसको अवरोही बताना है, क्या बताना है इसको, अवरोही में लिखना है, किसमें, अवरोही में जो है क्रम में बताना है, अवरोही क्रम में, ठीक है, अवरोही क्रम में। तो ध्यान दीजिएगा अवरोही क्रम का मतलब। तो सबसे पहले एक लाइन में लिख लो, क्या लिखोगे कि हर को धनात्मक बनाने पर, ठीक है, हर को धनात्मक बनाने पर क्या करोगे, यही एक लाइन नीचे लिख दो आप, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा, दूसरी लाइन में क्या हो जाएगा, चार बटे में कितना सात कामा माइनस पाँच बटे में कितना छः, ठीक है, फिर कामा। अब यहाँ पर ये माइनस ये माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा तीन बटे में कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर कामा ना करो, अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऊपर वाला माइनस नीचे वाला हर क्या हो जाएगा, धनात्मक हो जाएगा, यानी कि ग्यारह बटे में कितना हो जाएगा, माइनस ग्यारह बटे में कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। क्यों, क्योंकि जो है नीचे क्या था माइनस, तो ऊपर चला गया हो गया माइनस, ठीक है, ये हो गया। अब क्या करो, अब इसमें कामा करके लिख दो कि सात छः बारह चौबीस का क्या करो, लासा लो, ठीक है ना, यानी कि क्या करो, यानी सात छः बारह और चौबीस का लासा, ठीक है, का लासा लेने पर, यानी लासा लेने पर। तो लासा अच्छा बताओ, अगर ना आपको समझ में आता हो तो बताओ हम समझा दें। सात छः बारह चौबीस का लासा, चलो अब लासा लेना आपको हम सिखा दे रहे हैं। कितना कितना का है, सात छः बारह चौबीस का लासा, ठीक है। चलो सबसे पहले एक ऐसे लाइन खींच लिया करो, लाइन खींचने के बाद एक लाइन ऐसे खींच लो, ठीक है। देखो अगर दो से कट रही है तो दो से आप काटो, इसका नियम है लासा का, ठीक है, इसका नियम है दो से पहले काटो आप, दो से काटोगे पहले तो ये सात नहीं कटेगा, उतार लो ऐसे, छः कटेगे दो तीन छः हो जाएगा, बारह यानी दो छंग बारह, चौबीस यानी कि बारह दूनी चौबीस होता है ना, तो बारह यानी कि कितना हो जाएगा, दो एक कम दो, दोनों चार हो जाएगा, यानी बारह दूनी चौबीस होता है। अगर चेक करने का तरीका देख लो, अगर जिसको काटे हो उसका गुणा करोगे ना इसमें तो वही फिर आ जाएगा। देखो अगर इसको काटे हैं ना कितना हो जाएगा, तीन दूनी कितना छः हो जाएगा, इसको काटे हैं बारह काटे हैं तो देखो छः दूनी कितना बारह हो जाएगा, चौबीस का काटे हैं कितना हो जाएगा, बारह दूनी कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा फिर से, ठीक है। अब फिर से अगर दो से कट रहा है दो से फिर काटो आप, सात नहीं कट रहा है नीचे उतार लो ऐसे, तीन नहीं कटेगा, और दो तीन कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, दो छः कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, ठीक है, ऐसे, ठीक है, समझ में आ गया नहीं बताओ। अभी छः कटेगा तो दो से काटो आप, ये सात भी नहीं कटेगा, तीन भी नहीं कटेगा, तीन भी नहीं कटेगा, लेकिन छः कट जाएगा, दो तीन कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। अब देखो ये तीन कटेगा, अब दो से के बाद कितने किससे काटोगे, तीन से काटोगे, तो देखो सात नहीं कटेगा, सात नहीं से लिख दिए, और तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, ये हो कट गया। अब देखो सात बच रहा है ना, तो सात एक कम सात, सात एक कम सात, सात एक कम सात, सात एक कम सात, ठीक है। तो लासा कितना है पता है, अब ऐसे निकालो लासा, इसका गुणा इधर करो, दो दूना चार, चार दूनी आठ, आठ त्रिक चौबीस, चौबीस सत्ते कितना हो जाएगा बताओ, चौबीस सत्ते एक सौ अड़सठ होता है, ऐसे गुणा कर लो, चौबीस सत्ते, चौबीस सत्ते कितना हो जाएगा, सात चौका अट्ठाईस की आठ हासिल लगन दो, और सात दूनी चौदह, दो कितना हो जाएगा सोलह, यानी एक सौ अड़सठ हो जाता है। कितना हो जाएगा, एक सौ अड़सठ हो जाएगा, ठीक है। तो आपको समझ में आया होगा कि सात छः बारह चौबीस का लासा जो आया है कितना आया हुआ है, एक सौ अड़सठ आया हुआ। कितना आया हुआ है, एक सौ अड़सठ आया हुआ है। तो अब जो है अगली लाइन में क्या होगा बताओ, अगली लाइन में तो यही होगा ना, इन सभी का जो है गुणा किससे करेंगे, एक सौ अड़सठ में कर देंगे। तो ऐसे लिखो आप, कितना लिखोगे, चार बट्टे में कितना सात, और गुणे में कितना हो जाएगा, एक सौ अड़सठ हो जाएगा, एक सौ अड़सठ। फिर कामा कर दो आप, ठीक है, कामा कर दो आप। फिर क्या करोगे, माइनस पाँच बटे में कितना, माइनस पाँच बटे में कितना छः, माइनस पाँच बटे में छः गुणे कितना कर दो, गुणे में कितना जो है एक सौ अड़सठ। आपके बुक में जो है थोड़ा सा लंबा किया है और हम आपको इजी करके बता रहे हैं, ठीक है। तो हालांकि सब कुछ वही है, कंसेप्ट वही है, उसमें उन्होंने लासा लेकर बताया तो हम भी लासा करके बता रहे हैं, लेकिन आप अगली जो क्लास में जब जाओगे ना, हम आपको ट्रिक बता देंगे, ठीक है। हालांकि आप जो है ट्रिक अगर इसी वीडियो का मतलब लासा मासा ट्रिक देखना है तो आप मोबाइल में अपने सर्च कर लो कि लासा मासा trick by enjoy with RC Singh, ठीक है, या enjoy with rc sir, ठीक है, कुछ भी लिखोगे ना तो जो है ट्रिक वाली वीडियो आ गया, आ जाएगी आपके सामने। अगर मुख से बोल दोगे तब भी, वैसे मतलब सर्च करोगे तब भी आ जाएगा। कामा करो फिर, ठीक है, कामा करो आप। यहाँ पाँच बटे माइनस कितना हो जाएगा, पाँच बटे छः, एक सौ अड़सठ। अब इसको लिखो आप, कितना हो जाएगा, तीन बटे कितना हो जाएगा बारह, तीन बटे बारह और गुणे कितना हो जाएगा एक सौ अड़सठ हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर देखो ग्यारह बटे कितना हो जाएगा, माइनस ग्यारह बटे में कितना हो जाएगा चौबीस, और गुणे में कितना हो जाएगा, गुणे में जो है एक सौ अड़सठ हो गया, ठीक है। ऐसे हमने कर लिया अच्छे से, ओके। हाँ, अब देखो कुछ कटता है क्या, हाँ कटेगा, क्यों नहीं कटेगा, देखो पहले ध्यान से। अब यहाँ पर ध्यान से देखो कैसे काटेंगे हम। गुणा का मतलब होता है, देखो गुणा का मतलब होता है अंश में, और इसका मतलब होता है इससे भाग कर रहे हो तो भाग मतलब इससे हम काट सकते हैं ना। देखो तो सात एक कम सात हो जाएगा, बोल देखते जाओ ध्यान से, सात एक कम सात, सात दूनी हो जाएगा चौदह, कितना बचेगा दो बचेगा ना, दो किसको दे दो, कितना हो जाएगा अट्ठाईस है, और सात चौक कितना हो जाएगा अट्ठाईस हो जाएगा, कट गए।
अगर जो है सात गुणे चौबीस करोगे ना, यानी चौबीस सत्ते कितना हो जाएगा, एक सौ अड़सठ हो जाएगा फिर से, ठीक है। अब इसको देखो, इसको देखो, देखो छः एक कम कितना, छः, ध्यान से देखना, छः एक कम हो जाएगा छः, ठीक है, और छः दूनी हो जाएगा बारह, कितना बचेगा, बारह चार सोलह होता है, चार इसको दे दो, कितना हो जाएगा, चालीस आठ अड़तालीस हो जाएगा, और छः आठ कितना हो जाएगा, अड़तालीस होगा, ये नहीं ये भी कट गया, ठीक है। अब इसको देखो, इसको, इसको देखो, देखो बारह कम बारह, बारह कम कितना हो जाएगा, बारह, बारह दो चौबीस ज़्यादा हो जाएगा, तो फिर बारह कम बारह कर लो, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी एक बारह कम बारह हो जाएगा, बारह चार सोलह हो जाएगा ना, चार इसको दे दो कितना हो जाएगा अड़तालीस, बारह चौक कितना हो जाएगा अड़तालीस हो जाएगा, ये भी कट गया। अब देखो चौबीस और सत्ते कितना हो जाएगा, यहाँ पर देखो ना चौबीस सत्ते कितना हो जा रहा है, एक सौ अड़सठ हो जा रहा है, तो कितनी बार जाएगा, सात बार जाएगा, बोलो चौबीस सत्ते कितना हो जाएगा, चौबीस से कम चौबीस और चौबीस सत्ते, चौबीस सत्ते कितना हो जाएगा, यानी एक सौ अड़सठ हो रहा है। देखो भले चौबीस सत्ते कितना हो रहा है, एक सौ अड़सठ, तो यहाँ चौबीस है, यहाँ सात बार ले जाएगा, ठीक है। अभी हम गुणा करके बताए थे चौबीस सत्ते कितना एक सौ अड़सठ होता है, ओके। चलो तो अब जो है आपको समझना ये है कि देखो बीच में गुणक चिन्ह लगा है तो चार गुणे चौबीस हो जाएगा, चार गुणे कितना चौबीस, तो चौबीस चौको कितना हो जाएगा, तो यहाँ पर गुणा कर लो आप, तो ये हो जाएगा चार चौ सोलह की छः और चार दूनी आठ कितना हो जाएगा नौ हो जाएगा, यानी छियानवे हो गया, ठीक है। आप कामा कर दे रहे हैं। अब यहाँ माइनस पाँच है, यहाँ पर कितना अट्ठाईस है, माइनस पाँच गुणे में कितना माइनस के सॉरी माइनस पाँच गुणे कितना अट्ठाईस है, तो पाँच अट्ठे चालीस की जीरो, ध्यान दीजिए पाँच अट्ठे चालीस की जीरो, अच्छा हासिल आएंगे कितना चार, और पाँच दूनी दस और दस चार कितना हो जाएगा चौदह हो जाएगा, यानी एक सौ चालीस हो गया। और यहाँ पर माइनस लगा है तो यहाँ पर हमने माइनस ऐसे लगा दिया, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पर ध्यान ध्यान दो, ये तीन गुणे कितना है चौदह है, चौदह तो कितना हो जाएगा बयालीस हो जाएगा, तो हमने बयालीस ऐसे लिख दिया ऐसे, ठीक है। अब देखो ध्यान दो, यहाँ पर माइनस लगा है ना, और यहाँ पर गुणा है, यहाँ पर सात है, तो ग्यारह सतह कितना हो जाएगा सतहत्तर, यानी कि ग्यारह सतह कितना हो जाएगा सतहत्तर, वो भी माइनस में हो जाएगा। अब आप ध्यान दोगे, ध्यान से देखोगे, अवरोही पूछा है, अवरोही मतलब समझते हो ना, अवरोही मतलब जो है घटता हुआ कण, मतलब घटता हुआ क्रम होता है अवरोही का मतलब, ठीक है। अवरोही का मतलब होता है क्या, घटता हुआ क्रम। तो सबसे ज़्यादा वाला पहले लिखो, सबसे ज़्यादा कौन सा, ये वाला है, क्योंकि सबसे ज़्यादा तो यही है छियानवे है, तो सबसे ज़्यादा वाला तो ये हो गया छियानवे हो गया। फिर इससे कम, इससे कम कौन है, ये वाला बयालीस वाला हो जाएगा, बयालीस वाला हो गया, ऐसे बयालीस लिख दिए। फिर ये वाला मतलब बयालीस मतलब इससे कम कौन होगा, तो इससे कम जो है ये वाला होगा ना, ये वाला होगा, यानी माइनस सतहत्तर हो जाएगा। माइनस सतहत्तर से कम यानी कितना हो जाएगा, सबसे कम कौन हो जाएगा, माइनस एक सौ चालीस हो जाएगा। अब पकड़िए, पकड़ने वाला बात यानी कि आंसर हल करने वाली बात आ गई। छियानवे वाला जो है परिमेय संख्या देखो कौन है, छियानवे का मतलब कौन है, किसे छियानवे आया, छियानवे से आया ना, तो ये सबसे बाद में आएगा।
ठीक है, अगर लिखना ही है तो इस वाले सब अगर भी नहीं लिखना है, परिमेय संख्या लिखना है, देखो छियानवे वाला किससे आया, इससे आया, और चार यानी जिसका अंश क्या है चार है, तो चार बट्टे सात का मतलब ये हम चार बट्टे सात ऐसे लिख दिए, ऐसे ध्यान दो, चार बट्टे कितना हो जाएगा सात ऐसे लिख दिए, फिर कामा कर दिए। माइनस बयालीस देखो, माइनस बयालीस किस में आ रहा है, माइनस सॉरी सॉरी बयालीस अकेले देखो, बयालीस क्योंकि प्लस में है बयालीस, तो बयालीस किससे आया है, बयालीस जो है दो यानी अंतिम से यानी लास्ट से दूसरा वाला, लास्ट से दूसरा वाला मतलब चौदह बयालीस इससे हो रहा है ना, बयालीस इससे हो रहा है, तो यानी जिसका अंश जो है तीन है, तीन का मतलब क्या समझ रहे हो, तीन का मतलब जो है माइनस तीन बटे माइनस बारह है, ठीक है, माइनस तीन बटे क्या है, माइनस तीन बटे में कितना है, माइनस बारह है, ठीक है, फिर कामा करो। अब सतहत्तर वाला देखो, सतहत्तर मतलब कहाँ है, सतहत्तर का मतलब ये हो गया इससे हो रहा है सतहत्तर ना, सतहत्तर का मतलब किससे हो रहा है, ग्यारह सतहत्तर मतलब जिसका अंश क्या है माइनस क्या है ग्यारह, तो माइनस ग्यारह का मतलब समझ रहे हो ना, माइनस ग्यारह का मतलब ये वाला है, इसका मतलब ये वाला हो गया ना, ग्यारह बटे में कितना है, ग्यारह बटे में कितना है माइनस चौबीस है, ग्यारह बटे में कितना है माइनस चौबीस है, ठीक है। समझ में आ रहा है कि नहीं बताओ, अगर प्रॉब्लम हो तो बताओ। चलो फिर समझो, अब यहाँ पर कामा करो, अब देखो लास्ट में कितना एक सौ चालीस है, तो एक सौ चालीस वाला किससे आ रहा है, एक सौ चालीस वाला किससे आ रहा है बताओ, ये, ये वाला है एक सौ चालीस ना, एक सौ चालीस का मतलब हो जा रहा है इससे माइनस पाँच वाले से, मतलब पाँच गुणे अट्ठाईस करोगे तब एक सौ चालीस आ रहा है ना, तो माइनस पाँच का मतलब समझ रहे हो ना, माइनस पाँच इसका अंश है वो कौन सा है, देखो ये वाला है, माइनस पाँच बटे छः है, तो हम लिख दिया कितना माइनस पाँच बटे में कितना छः। तो संभवतः आपको दिख रहा होगा कि जो आपका जो आंसर बनेगा, आंसर बने कितना बनेगा, चार बटे सात माइनस तीन बटे माइनस बारह और कामा करके जो है ग्यारह बटे में कितना है माइनस चौबीस और पाँच बटे में कितना छः, तो यही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। आपको इतना मेहनत से बताते हैं और फिर भी आप लोग लाइक और शेयर नहीं कर रहे हो, ठीक है। यही क्या हो जाएगा, ये अवरोही क्रम में हो गया, ध्यान दीजिएगा, ये क्या हो गया, ये अवरोही क्रम हो गया, अवरोही क्रम, ठीक है। कौन सा क्रम पूछा था, अवरोही मतलब घटते हुए क्रम, ठीक है। प्यारे मित्रों, जो लोग जो है, प्यारे मित्रों जो लोग जो है अभी जिन मित्रों को दक्षता अभ्यास वन अभी जस्ट देखना है, तुरंत देखना है, तो वीडियो के एंड में इस समय आपके सामने जो वीडियो दिख रही है कॉर्नर पर, इस पर क्लिक करके क्लिक करोगे तो यही वीडियो चलने लगेगी, अर्थात ये वाली वीडियो चलने लगेगी, ठीक है। और हाँ, चलते चलते आपसे इतना ही कहेंगे, जो लोग लाइक और शेयर करते जाएंगे तो उनके पास हमारी वीडियो जो है उनको खोजने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, उनके पास अपने आप पहुंच जाएगी वीडियो। लाइक और जो लोग शेयर करते हैं उनके पास अपने आप वीडियो पहुंचती रहती है। आज के लिए बस इतना ही, अगले ही वीडियो में इस तरीके से आपको फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।